अस्सलाम अलेकुम इस्टुडेंट्स वेल्कम टू फार गुरूप अप एजुकेशन मैं हूँ सर वसीम आपका बायॉलजी टीचर तो स्टुडेंट्स लास्ट टाइम हमने फंजाई को डिस्स किया था ठीक इसके और अज हम डिस्स करेंगे अल्जी को ठीक इसे अल्जी गुरूप से यही टॉपिक आता है हम आपस बॉर्ड एक्जैम में क्लावड उबनास तो हम इसको भी डिस्स करेंगे ठीक तू देख र प्लाट लाइट ही होते हैं फॉर्ड सेंदेश कर सकते हैं ठीक अपनी लेकिन इनके पास कोई प्रॉपर्ट रूट्स हो गयरा नहीं होती ठीक अब इसके एक मिंबर हम आपस क्लावड उबनास ठीक इसको आज हम डिस्कुस करेंगे और एक बात मैं बता दूँ इनको हम कु एक्जेम में बहुत आता है ठीक अब इसकी डियाग्राम आ जाती है कभी इस पर आपके लिए नोट लिखना पड़ जाता है ठीक तो देखते हैं क्लावड उबनास क्या होता है यह ग्रीन अलजा है ठीक कौन सा ग्रीन अलजा है यह फ्रेश वाटर में पाया जाता है मीठे आपके डियाग्राम नज़र आ रही है यह क्लावड उबनास की डियाग्राम है तो इसके structure को डिसस कर लेते हैं शौटली डिसस करेंगे कि हमाँ पास short questions में ठीक तो हम इसको shortly discuss करेंगे तो इसके structure को देख लेते हैं हमाँ पर इसकी यह नज़र आ रही है ठीक जो इसकी आपको maintain करके रखती है means कि जो इसका structure नज़र आ ठीक इससे structure को maintain करके रखते है उसकी cell wall करके रखते है ठीक जो cell wall इसके यहाँ पर outside पर पाए जाती है अब हम apical papilla देख लेते हैं इसको एक structure उसको apical papilla कहते है ठीक जो आपको गोल राउंड structure नज़र ठीक इसससे आउट ग प्लचिला के लाएं ठीक एक लाफ़ छ्चिसला प्लचिला के लागते है ठीक तो डँसको प्लंचिला कहते हैं ठीक तो आज हमने भुरवक ले शोर्चन को डिस्सकी तो इस आने वाले वीडियोस में चेप्र नमर च्क्स स्बार्ट करेंगे क्योंकि इस चेप्रज से यही question आते थे जो हमने डिस्क्रस कर लिए तो इंशाला हम मिलते हैं नेक्स वीडियो में दुजबते के लिए अल्ला आपिस